हाय, मैं Pooja, welcome back to my channel Sunshine Pooja. कैसे हो आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ स्किन वाइटनिंग की एक होम रेमेडी शेयर करने जा रही हूँ। काफ़ी इजी सी रेमेडी है, सभी तरह की स्किन वाले इसे कर सकते हैं, मेल फीमेल दोनों कर सकते हैं। मैं ये नहीं कहूँगी कि इसको लगाते ही अगर आप काले हो तो आप गोरे हो जाओगे, ये मैं बिल्कुल नहीं करूँगी। हाँ, अगर आप इसका यूज करोगे तो जो आपकी स्किन टोन है ना वो बेहतर से और बेहतर होगी और आपकी एक आपका जो स्किन शेड है, यानी अगर आप मीडियम हो तो दो तीन शेड आपका कलर गोरा हो जाएगा। लेकिन आपको इसको यूज करना है लगभग एक महीने तक के। कुछ लोगों को ये रेमेडी काफ़ी जल्दी असर कर जाएगी, कुछ लोगों को थोड़ा टाइम लगेगी क्योंकि सबकी स्किन एक जैसी नहीं होती है। तो प्लीज़ आप इस रेमेडी को एक महीने तक ही यूज करिएगा और फिर आप अपना फीडबैक दीजिएगा कि आपको कैसा लगा। इसमें पड़ने वाली किसी चीज़ से अगर आपको थोड़ी सी भी प्रॉब्लम होगी तो इसका यूज ना करना। मैंने इस रेमेडी में ऐसी चीज़ें यूज की हैं जो आपको घर में मिल जाएगी, आसानी से मिल जाएगी और आपका रंग को और भी सुंदर बनाएगी। ठीक है, तो चलिए मैं आपको बता दी इसको बनाना कैसे है। उससे पहले कहूँगी वीडियो अगर आपको अच्छा लग जाए तो आपको लाइक कर देना है, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और वीडियो को ना अपने फ्रेंड और फैमिली में शेयर कर देना है। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ इसको बनाना कैसे है।
तो इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ लिया है पपीता। लगभग आपको दो इंच का पपीते का टुकड़ा लेना है, उसे कद्दूकस कर लेना है या फिर आपको चम्मच की सहायता से मैश कर लेना है, एक फाइन सा पेस्ट बना लेना है जैसे मैंने बनाया हुआ है। दोस्तों, आपको ये ध्यान में रखना है कि पपीता अच्छी तरह क्लीन रहे, उसमें किसी भी तरह की मिट्टी या धूल ना लगी रहे, ठीक है। यानी उसको आप जब कद्दूकस करोगे उससे पहले आप अच्छे से धो लेना। और पपीता हमारी स्किन के लिए कितना अच्छा होता है आप सभी को पता है, फिर भी मैं थोड़ा सा बता दे रही हूँ। इसमें मौजूद जो एंजाइम होते हैं और विटामिन ए होता है वो हमारी स्किन की जो डेड स्किन है उसको निकालता है, हमारी स्किन को अंदर से क्लीन करता है, चेहरे को मॉइस्चर प्रदान करता है, दाग धब्बों को हटाता है, स्किन को गोरा करता है। अब इसमें हम दूसरा चीज़ डालेंगे। ये दूसरा इंग्रेडिएंट जो है ये है हनी। हनी हमारे स्किन को नेचुरल तरीके से मॉइस्चराइज करता है और हमारे चेहरे में शाइन ले आता है। ये जो फेस पैक है ये आप अपनी पूरी बॉडी में भी लगा सकते हो, क्वांटिटी आप ज़्यादा कर लेना। हनी मैंने यहाँ लगभग आधा स्पून डाला है और इसे अच्छे से मिक्स करना है। जो भी चीज़ें आप इसमें डालें उसको अच्छे से मिक्स करना है क्योंकि पपीते में इतना जल्दी कोई चीज़ मिक्स नहीं होता है। ये रेमेडी आपको वीक में दो बार लगानी है, एक महीने तक के लगानी है, मेल फीमेल दोनों लगा सकते हैं। इसके बाद हमें डालना है लगभग एक स्पून कच्चा दूध। अगर आपके पास कच्चा दूध नहीं है तो आप इसमें नॉर्मल दूध भी डाल सकते हैं, लेकिन कोशिश करना है कि दूध कच्चा रहे तो ज़्यादा अच्छा है। कच्चा दूध हमारे स्किन को नेचुरल तरीके से ब्लीच करता है, हमारे स्किन में शाइन ले आता है, निखार ले आता है, हमारे स्किन की लाखों प्रॉब्लम को ख़त्म करता है। ये रेमेडी आपको डे में, नाइट में, जब भी आप चाहो, जब भी आपके पास टाइम है आप लगा सकते हो। सभी तरह की स्किन वाले लगा सकते हैं, सिक्सटीन प्लस हो तो लगा सकते हो। सर्दियों के लिए बेस्ट रेमेडी है ये।
तो सबसे पहले इसको लगाने से पहले हमें चेहरे को अच्छे से साफ़ कर लेना है। जिस भी फेस वॉश से आप करते हो वो फेस वॉश आपको यूज कर लेना है और अपने फेस पे इस तरह लगा लेना है जैसे मैं लगा रही हूँ। फिंगर की सहायता से, ब्रश की सहायता से, जैसे भी आपको इजी पड़े आप अपने नेक पे भी इसको लगा लीजिएगा। और जितना भी प्रोडक्ट आपने बनाया है, जितनी भी रेमेडी आपने बनाई है, सारा पैक आपको अपने फेस पे लगा लेना है। आप इसको स्टोर करके नहीं रख सकते हो तो आप उतना ही बनाओ जितनी ज़रूरत है। फेस पे लगाने के बाद आपको इसको 10 मिनट के लिए सूखने के लिए छोड़ देना है। अगर आपकी ऑयली स्किन है, नॉर्मल स्किन है या ड्राई स्किन है, सबको ऐसे ही करना है। तो चलिए मैं इसको लगा ली हूँ, 10 मिनट के लिए इसको छोड़ देती हूँ, उसके बाद आपसे मिलती हूँ। देखिए 10 मिनट हो चुका है, ये पूरी तरह से नहीं सूखेगा तो आपको परेशान नहीं होना है, बस 10 मिनट के लिए रखना है। फिर नॉर्मल वाटर से आपको फेस वॉश कर लेना है। फेस वॉश करने के बाद आपको कोई भी सोप, साबुन या फेस वॉश नहीं यूज करना है। और ये देख सकते हो मैंने फेस वॉश कर लिया, चेहरा कितना ब्राइट लग रहा है।
तो उम्मीद करती हूँ आप लोगों ने देख लिया होगा इसको बनाना कैसे, इसको लगाना कैसे है। काफ़ी इजी रेमेडी है। वीक में आपको दो बार इसको यूज करना है, एक मंथ तक ही आपको यूज करना है और फिर फ़र्क देखिएगा आपकी स्किन कितनी खूबसूरत हो जाएगी, आपका रंग कितना बेहतर हो जाएगा, सारी जितनी डलनेस है वो ख़त्म हो जाएगी, ब्लैक हेड वाइट हेड की सारी प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी। एक रेमेडी से आपके हजारों काम होंगे, हजारों प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी। ठीक है, लाइक जरूर करिएगा। बाय, मिलते हैं अगले वीडियो में। कोई और रेमेडी चाहिए, रिव्यू चाहिए या किसी तरह का मेकअप चाहिए ना, तो कमेंट करके बताइएगा। ठीक है, बाय, लव यू ऑल।